Welcome back friends, this is current affairs funda. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो नए Appointments अभी इंटरनेशनल लेवल पर हुए हैं उनके बारे में, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके एक मार्क्स के हर एक एग्जाम्स में आते हैं, जैसे कि ibps clerk, RRB या इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का एग्जामिनेशन हो या कोई भी एसएससी का एग्जामिनेशन हो, तो ये क्वेश्चंस आपसे पूछे आते हैं। और पिछले चार से छह महीने में जो भी इंपॉर्टेंट है वो हमने यहाँ पर इंक्लूड किए हैं। इसका एक पार्ट नेशनल लेवल के अपॉइंटमेंट है, वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। तो अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों वीडियो को लाइक करें। आपका कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन हो आप जरूर पूछें कमेंट करके, और साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करें। पहले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इसमें कहा गया है एंडा केनी, ये एक पर्सन है और ये re elected as a prime minister of Ireland. ठीक है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अभी नए प्राइम मिनिस्टर जो आयरलैंड के वो कौन री इलेक्ट हुए हैं, क्योंकि ये बेसिकली री इलेक्ट हुए हैं, तो आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, तो आप इनका नाम यहां से नोट डाउन कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि first women president of Taiwan, Taiwan की पहली महिला प्रेसिडेंट जो है वो कौन है? ये है साई इंग वेन, ये नाम नोट डाउन कर लें। एक आपसे ये पूछा जा सकता है कि former Indian batsman Indian batsman Lal Chand Rajput appointed as Afghanistan cricket coach. Question आपसे पूछा जा सकता है कि अफगानिस्तान के नए क्रिकेट कोच जो हैं वो कौन अपॉइंट हुए हैं, तो ये है लालचंद राजपूत। ओके, इनको अफगानिस्तान का क्रिकेट का कोच बनाया गया है। और ये आपसे क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इंपॉर्टेंट वन क्वेश्चन है। इसमें पूछा जा सकता है कि अभी किसको नया, किसका अपॉइंटमेंट हुआ है as a new CEO of IBRD and IDA, जिसको हम वर्ल्ड बैंक कहते हैं। ओके, ये तीनों नाम एक ही होते हैं। अगर आपसे पूछा है वर्ल्ड बैंक का सीईओ कौन बनाया गया है, तो यह है क्रिस्टालिना जॉर्गिवा। ठीक है, ये नोट डाउन कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा नेपाल के पहले जो वुमेन चीफ जस्टिस हैं, नेपाल की पहली महिला चीफ जस्टिस जो है वो कौन है? इनका नाम है सुशीला ककरी, सुशीला करकी इनका नाम है, ये नोट डाउन जरूर कर लें। इसमें कहा गया है new PM of Nepal, Nepal के नए पीएम कौन है ये भी आपको समझना होगा, पुष्प कमल दाहाल, जो प्रचंडा के नाम से भी जाने जाते हैं। तो ये क्वेश्चंस आपके कई एग्जाम्स में पूछे जा भी चुके हैं, तो आप इसको नोट डाउन कर लें। New PM of Tunisia, Tunisia के नए पीएम कौन है? इनका नाम है यूज्ड चहद। ठीक है, ये नाम आप नोट डाउन कर लें। अब आपसे ब्राजील के नए पीएम पूछे जा सकते, ब्राजील के नए प्रेसिडेंट पूछे जा सकते हैं, तो ये है माइकल टेमर। अब एक आपसे चीज पूछूंगा कि माइकल टेमर ने किसको रिप्लेस किया, तो इन्होंने दिल्मा रूसफ को रिप्लेस किया, ये पहले प्रेसिडेंट थी। बाद में क्या हुआ कि इनके ऊपर कुछ एलिगेशंस लगाए गए करप्शन से रिलेटेड, और बाद में वो प्रूव भी हुए, तो इन पर इंपीचमेंट का प्रोसेस चल रहा था बेसिकली। ठीक है, तो इंपीच किया गया इनको, और इंपीचमेंट के बाद में क्या हुआ बेसिकली, नए जो ब्राजील के प्रेसिडेंट बनाए गए वो कौन है? माइकल टेमर। इंपीचमेंट का मतलब होता है हिंदी में महाभियोग।
महाभियोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करी जाए, इसमें कहा गया है न्यू प्रेसिडेंट ऑफ आइसलैंड। तो आइसलैंड के नए प्रेसिडेंट ये कौन है? ये है गुडनी जॉनसन। ओके, एक आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा सकता है कि new president of Peru, Peru के नए प्रेसिडेंट कौन है? ये है पेड्रो पेब्लो क्विचजेंस्की। ओके, ये ऐसे नाम थोड़े से टिपिकल होते हैं प्रोनाउंस करने में, लेकिन आप इनका नोट डाउन कर लें और एक बार आपके दिमाग में रहेगा तब आप आसानी से ऐसे क्वेश्चंस वहां पर बना सकते हैं। ये भी आपसे पूछा सकता है कि न्यू प्रेसिडेंट ऑफ फिलीपींस, तो ये कौन है? रॉड्रिगो ड्यूट्रेट। ठीक है, अब आपको ये समझना होगा फिलीपींस में एक प्लेस है मनीला, मनीला में क्या है? एडीबी का हेडक्वार्टर भी है। ओके, तो ये चीज भी आपसे कई बार पूछी जा सकती है। New president of Vietnam, Vietnam के जो नए प्रेसिडेंट है उनका नाम क्या है? यह है Tran Dai Quang. Okay, new prime minister of Iceland ये है कौन? सिगुर्दुर इंगी जॉनसन। ओके, एक आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नए प्राइम मिनिस्टर जो है वो यूके के, यूनाइटेड किंगडम के कौन है? तो ये है थेरेसा मे। इन्होंने किसको अभी रिप्लेस किया है? डेविड कैमरून को। अभी आपने देखा था जो ब्री एक्सिट हुआ था, ब्रिटेन का यूके से अलग हो जाना, ओके, ब्री एक्सिट, तो उसके बाद से डेविड कैमरून जो है इन्होंने इस्तीफा दे दिया था। तो नए जो प्राइम मिनिस्टर वो कौन बनाए गए? ये थेरेसा मे। नीता अंबानी का एक अपॉइंटमेंट हुआ था आईओसी में, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी में एज अ मेंबर के तौर पर। ठीक है, तो ये पहली महिला वुमेन के तौर पर, पहली महिला नॉमिनेटेड है, ये मेंबर है। ठीक है, तो आईओसी के आपसे अगर हेड पूछे आते हैं तो ये कौन है? ये है आपके थॉमस वॉच। ठीक है, थॉमस वॉच, इन्होंने बेसिकली जैक्स रॉगे को काफी टाइम पहले रिप्लेस किया था, लेकिन आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आईओसी से रिलेटेड हेड के बारे में। ओके, एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि सरबजीत सिंह मरवाहा जो है इनका अपॉइंटमेंट कहां पर हुआ है? ये कनाडा के पहले सिख सीनेटर बनाए गए हैं। ओके, मतलब वहां की जो भी पार्लियामेंट है उसमें पहले ये कनाडा के पहले सिख जो है वो सीनेटर है, सिख सीनेटर। इनका नाम नोट डाउन कर लें, सरबजीत सिंह मरवाहा। एक कभी-कभी ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा, अभी पिछले बार भी पूछा चुका है, मैं इसको डिस्कस भी कर चुका हूं कि आईसीसी, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, आईसीसी, इसके इंडिपेंडेंट जो चेयरमैन बनाए गए हैं वो कौन है? ये है शशांक मनोहर। ये पहले बीसीसीआई के चेयरमैन थे, फिर इन्होंने इनको चेयरमैन कहाँ का बनाया गया? ये फर्स्ट एवर इंडिपेंडेंट चेयरमैन, ठीक है, अनयूनिमसली इनको ये गद्दी दे दी गई और अब ये आईसीसी के चेयरमैन है और बीसीसीआई के चेयरमैन है अनुराग ठाकुर, जिसको हमने पिछली वीडियो में जो नेशनल लेवल के अपॉइंटमेंट थे वहां पर हमने इस पर चर्चा की थी। नए president of United States, United States के जो नए प्रेसिडेंट हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के, उनका नाम क्या है? डोनाल्ड ट्रंप, ये तो आप सबको पता होगा। ओके, और ये जो है एक जनवरी से अभी अपना कार्यभार संभालेंगे। और अभी राइट टाइम पर कौन है? करंटली अभी है ओबामा। तो काफी क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं। जैसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि यूएस के प्रेसिडेंट जो इलेक्टेड है डोनाल्ड ट्रंप, इन्होंने भी अनाउंस किया है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर एनएसए के लिए। तो ये कौन है? माइकल फ्लैन। ओके, अमेरिका के नए जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर होंगे वो कौन होंगे? माइकल फ्लेन। अगर यही बात की जाती है भारत के नेशनल सिक्योरिटी कौन एडवाइजर कौन है एनएसए भारत की तरफ से, तो ये है दोस्तों अजीत डोभाल। ये भी आप नोट डाउन कर लें साथ में। वाइस प्रेसिडेंट अभी इन्होंने नए अपॉइंट किए हैं, इनका नाम क्या है? माइक पेंस। और डिफेंस डिपार्टमेंट में है जेम्स मैटिस। और जो डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस जिसको हम अटॉर्नी जनरल भी कहते हैं, ये है जेफ सेशंस। तो ये इन्होंने जो अपॉइंटमेंट किए हैं इनको आप नोट डाउन जरूर कर लें। और बाकी बहुत सारे अपॉइंटमेंट हैं दोस्तों, वो इस लिंक पर आप क्लिक करके देख सकते हैं। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं, वर्ल्ड बैंक ने अभी री अपॉइंट कर दिया है जिम योंग किम को second term as a president. Okay, जो ये इनका दूसरा टर्म होगा कंटिन्यूअसली। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, इसमें कहा गया है first female president of Estonia. Estonia के नए जो प्रेसिडेंट हैं, पहले फीमेल प्रेसिडेंट, ये कौन है? केस्टी कैलजुलाइट। ओके, ये नाम केवल आपको इंपॉर्टेंट है। अब एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो मोरक्को के प्राइम मिनिस्टर हैं रीअपॉइंटेड हुए हैं, इनका नाम भी पूछा जा सकता है, अब्दुल्ला बेक्रेन। अगर मैं बात करूं कि जो नए पीएम हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं गुयाना के, उनका क्या नाम है? ये नाम है उमारो सिसोको इम्बेलो। अब एक क्वेश्चन आपसे काफी इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है, यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी जनरल जो है वो नए कौन होंगे? ये होंगे दोस्तों former Portuguese prime minister Antonio. Okay, और इनका जो सिलेक्शन हुआ है ये अनएनोमिसली सेलेक्ट किए गए, मतलब इनके विपक्ष में कोई था भी नहीं। ओके, और अब ये यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिल के नए जनरल सेक्रेटरी के तौर पर रहेंगे। और जो अभी करंटली हैं वो कौन है? बान की मून। इनका कार्यकाल एक जनवरी 2017 को खत्म होगा। तो दोस्तों ये रहे आज के न्यूज, और जो National Appointments है वो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। साथ में दोस्तों इस वीडियो को सब्सक्राइब भी करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें। और आप हमारा ट्विटर का लिंक और फेसबुक के पेज को ज्वाइन कर सकते हैं, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। So thank you friends, have a good day.